नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। आज का जो वीडियो का विषय है बहुत ही सुंदर है। आज मैं आप लोगों को मकर संक्रांति संबंधी संपूर्ण जानकारी बताऊंगा कि कितने बजे संक्रांति नहकेगा, संक्रांति का वाहन क्या है और किस धातु की कीमत में होगी बढ़ोतरी, क्योंकि ये जिस धातु को लेकर के खाते हुए नहकते हैं उस धातु में होती है बढ़ोतरी, और किस राशि के लोगों को होगा लाभ और क्या असर होगा संक्रांति का दुनिया पर, आइए इस वीडियो में जानते हैं। तो बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन है कि मकर संक्रांति 2023 में कब है। सर्वप्रथम जानते हैं संक्रांति क्या है। संक्रांति हम एक बोलचाल की भाषा में बोल सकते हैं कि भगवान सूर्य नारायण जी धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करते हैं, तो इस क्रिया को हम मकर संक्रांति के नाम से जानते हैं। और इस दिन से ही दक्षिणायन समाप्त होकर के उत्तरायण शुरू होते हैं। दक्षिणायन में क्या होता है, जो घर का निर्माण है, जो बड़े बड़े कार्य होते हैं, सब नहीं हो पाते हैं। और उत्तरायण में इसी दिन से जब सूर्य नारायण संक्रांति की नहक जाते हैं तो उस दिन से अब जो है घर का निर्माण कर सकते हैं, विवाह इत्यादि कार्यक्रम कर सकते हैं, बोलचाल की भाषा में साधारण से शब्द। तो मकर संक्रांति कितने बजे नहके नहकेगा और 2023 में मकर संक्रांति कब है? तो देखिए 14 जनवरी 2023 को मकर संक्रांति है और रात आठ बजकर के इक्कीस मिनट में मकर राशि में सूर्य महाराज गोचर करेंगे, लेकिन उदय तिथि जो है 15 जनवरी को है। आपको संक्रांति कब मनाना है? 15 जनवरी को, क्योंकि 14 जनवरी को जो है संक्रांति नहक रहे हैं। दोस्तों आज मैं आप लोगों को जो जानकारी बताऊंगा, शायद इस जानकारी से अब की भी भला हो जाए और लोगों को भी आप भला कर सकते हैं। देखिए संक्रांति का वाहन और उपवाहन ये क्या है, ये जानना जरूरी है। देश दुनिया पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है, क्योंकि मकर संक्रांति के दिन सिर्फ सूर्य भगवान नहीं, उनके वाहन का भी बहुत महत्व होता है। हर साल सूर्यदेव के अलग अलग वाहन पर सवार करते हैं, उनके प्रभाव भी अलग होते हैं। साल 2023 में कौन सी वाहन पे सूर्य महाराज जाने वाले आइस वीडियो में जानते हैं। इससे पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ध्यान से सुनिएगा, सूर्यदेव महाराज जी का जो वाहन है, मकर जी का वाहन है, वो है वाराह। इसके उपवाहन है वृषभ। और जो वस्त्र का रंग है पहन करके जा रहे हैं हरा रंग, और जो पुष्प है बकुल का, और अवस्था है वृद्धा अवस्था।
लेपन लगाए हुए हैं चंदन का, हथियार है खड़ग, आभूषण है मोती की माला, पात्र है ताम्र पात्र और भिक्षा है अन्न का। दिशा है पश्चिम से उत्तर की तरफ और दृष्टि है ईशान, स्थिति है बैठी हुई। तो दोस्तों कैसा रहेगा साल 2023 पर मकर का प्रभाव? तो हिंदू पंचांग के मुताबिक मकर संक्रांति के कारण इस साल पूरी दुनिया के मौसम में काफी उथल-पुथल देखने को मिल सकते हैं। भारत में कुछ राज्यों में बेहद कम बारिश होगी, क्योंकि ये हरा कलर का वस्त्र धारण किए और जिस कलर का ये वस्त्र धारण करे, जिस धातु पे, जिस धातु धातु को रख करके भोजन करे, जिस वाहन पे जाए, उसी प्रकार ये अपना प्रभाव भी दिखाते हैं। तो कुछ इलाकों में सूखे का प्रभाव देखने को मिलेंगे और बदलते मौसम के कारण लोगों की सेहत पर भी इसका बुरा असर देखने को मिलेगा। और ज्योतिष के अनुसार साल 2023 का पूरा साल मौसम के लिहाज से काफी उथल-पुथल भरा हो सकता है। दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, इसके जो वाहन है वराह, तो इस साल 2023 में वराह के अनुसार ही हमें फल प्राप्त होगा। वस्त्र हरा रंग के हैं तो हरा रंग को काफी प्रभाव कर रहे हैं और अवस्था है वृद्धा अवस्था, अर्थात जो हमें उन्नति 2023 में मिलना चाहिए उतने उन्नति 2023 में लोगों को नहीं मिल पाएंगे। क्योंकि दोस्तों ये ताम्रपत्र लेकर के मकर जी जो है गए हैं, तो ताम्रपत्र में थोड़ा सा जो ताम्र धातु इसमें थोड़ा बढ़ोतरी होगा। और भिक्षा किसके लिए? अन्न के, तो अन्न की भी व्यक्ति को जीवन में परेशानी आ सकती है। और इसकी स्थिति है बैठी हुई। वैसे घबराने की जरूरत नहीं है। मकर संक्रांति के प्रातःकाल अगर कोई भी व्यक्ति तिल का दान कर लेते हैं तो तिल के दान से तमाम प्रकार के कष्ट, तमाम प्रकार के समस्या एवं अभी के जीवन में चली परेशानी को भी मकर जी हर लेते हैं। और किस राशि के लोगों को होगा लाभ, ध्यान से सुने। तो सर्वप्रथम तो मकर राशि के लोगों को लाभ होगा, वृश्चिक राशि के लोगों को लाभ होगा, तुला राशि के लोगों को लाभ होगा। इसी के साथ जो कुंभ राशि के लोग हैं इनके लिए ये वर्षा काफी अच्छा रहेंगे। दोस्तों इसी के साथ साथ जो मिथुन राशि वाले जातक हैं उनके लिए यह वर्ष 2023 काफी अच्छा रहेंगे। तो किस धातु की कीमत में होगी बढ़ोतरी? तो ताम्र धातु की कीमत में इस वर्ष बढ़ोतरी देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों आज की जानकारी पर समाप्त करता हूं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसे अपने दोस्त न भूलना। धन्यवाद, नमस्कार।